इस तरीके से हरियाणा में सरकार में अभी तख्तापलट हुआ है। दुष्यंत चौटाला ने कहा कि गाय तो गई वो गई, खूंटा भी पाड़ ले गई। यानी कि कहीं ना कहीं दुष्यंत चौटाला का ये कहना है, कहीं साफ संदेश दे रहा है कि भाई लोकसभा चुनाव में यहाँ पर बड़ा झटका बीजेपी को लग सकता है।
तो आप समझ सकते हैं कि anil vij जो है पूरी तरह से नाराज हैं, क्योंकि सीएम की रेस में वो लगातार बने हुए थे।
लोकसभा सीटें जिस तरीके से हरियाणा में आती है, चर्चा इस बात की थी कि जेजेपी ने यहाँ सीधे तौर पर मांग रखी दी, दी थी कि हिसार और भिवानी पर तो हम ही लड़ेंगे, हमारे ही प्रत्याशी होने वाले, और इस बात पर कतई बीजेपी आलाकमान ने अपनी सहमति दर्ज नहीं की और मुख्य रूप से इन दो लोकसभा सीटों पर सहमति ना बन पाना ही आधार बना जेजेपी का यहाँ राज्य स्तर पर विधानसभा में गठबंधन टूट जाने का। लेकिन
देश भर में आम चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, लेकिन इससे पहले हमने एक हफ्ते पहले देखा कि हरियाणा में सरकार में उथल-पुथल मचती हुई दिखाई दी। जी हाँ, जिस तरीके से हरियाणा के गुरुग्राम में पीएम मोदी ने एक जनसभा को संबोधित किया, उस दौरान उन्होंने हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की जमकर तारीफ की, लेकिन अगली सुबह ही हरियाणा में एक नए सूर्योदय का उदय होता है और ऐसे में मनोहर लाल खट्टर से भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व इस्तीफा मांग लेता है। इसके बाद हरियाणा में राजनीतिक उथल पुथल देखने को मिली। जेजेपी जो सरकार में शामिल थी, जेजेपी के तमाम यहां पर विधायक नदारद होते हुए दिखाई दिए। पांच विधायक दुष्यंत चौटाला के साथ मौजूद रहे, जबकि पांच विधायक वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के साथ मौजूद दिखे। ऐसे में लोकसभा चुनाव से पहले anil vij अब सीएम nayab saini की कार्यशैली को लेकर और भारतीय जनता पार्टी के फैसले को लेकर यहां पर नाराज बताए जा रहे हैं। आगामी दिनों में anil vij यहां पर बड़ा फैसला ले सकते हैं। आपको बता दें कि जिस दिन nayab saini को हरियाणा के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ दिलवाई जा रही थी, उस दौरान गुस्से से लाल anil vij वहां पर शपथ ग्रहण समारोह से निकल करके बाहर आ गए थे और उन्होंने कहा था कि मैं इस फैसले से संतुष्ट नहीं हूं। यानी कि कहीं ना कहीं anil vij मुख्यमंत्री ना बनाए जाने से काफी नाराज नजर आए और अब आगे आने वाले वक्त में हरियाणा में देखना होगा कि आज जो कैबिनेट विस्तार होना है उसमें anil vij को जगह मिल पाती है या फिर नहीं। आपको बता दें कि हरियाणा में जिस वक्त nayab saini ने मुख्यमंत्री की शपथ ली थी, उस दौरान पांच कैबिनेट मंत्री बनाए गए थे, जिनमें रणजीत सिंह चौटाला, जेपी दलाल, डॉक्टर बनवारी लाल और उसके अलावा यदि बात करें तो मूलचंद शर्मा, जिनको ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री दी गई थी। लेकिन अब सबसे बड़ी नजरें टिकी हुई हैं वो है anil vij पर। अंबाला कैंट के विधायक anil vij क्या सरकार के कैबिनेट में शामिल होंगे या फिर सरकार को झटका देते हुए नजर आएंगे? इन तमाम सवालों पर जवाब लेंगे। न्यूज रूम में हमारे तमाम साथी मौजूद हैं इस वक्त और जिस तरीके की स्थिति इस वक्त बनी हुई है हरियाणा में, लगातार जेजेपी अब कहीं ना कहीं उग्र होती हुई दिखाई दे रही है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर ही सवाल उठाती नजर आ रही है। अमन जी मेरे वरिष्ठ सहयोगी मेरे साथ हैं। अमन जी, जिस तरीके से आज हरियाणा में कैबिनेट विस्तार होना है, anil vij नाराज है, दूसरी तरफ राव इंद्रजीत सिंह की बात करें जो सांसद हैं, उन्होंने भी कहा कि मुझे हरियाणा के लोग मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहते हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी हाईकमान चुनाव के दबाव में या फिर अपनी रणनीतियों को लेकर किसी तरीके का दबाव महसूस कर रहा है, या फिर क्या आखिरकार यहाँ पर जो तमाम नेता हैं उनके जो बगावती सुर आ रहे हैं, क्या संदेश दिखाई दे रहे हैं?
देखिए, जाहिर बात है क्योंकि हरियाणा बहुत क्लोज है दिल्ली के, ये बात बारंबार कही जाती है और यहाँ पर जो 10 सीटें हैं उसके ऊपर निगाहें बीजेपी की लगी रहती हैं कि इन सभी दसों सीटों को अपने कब्जे में लेना है। लेकिन बीते दिनों जिस तरह से बीजेपी के अंदर उथल पुथल मची, दुष्यंत चौटाला अलग हो गए, वहीं जो कह सकते हैं नए मुख्यमंत्री बने nayab saini, उनको लेकर भी तमाम तरह की खबरें सामने आई, क्योंकि अनिल विज जो है बीच मीटिंग में से उठ कर चले गए।
हम्म।
उसके बाद तमाम तरह की खबरें आती रहीं कि क्या वो पार्टी छोड़ देंगे, क्या वो कैबिनेट में शामिल नहीं होंगे, इस तरह की तमाम बातें हुई।
बिल्कुल।
और आज भी जब जो मंत्रिमंडल का विस्तार है उसको लेकर जब उनसे पूछा जाता है कि भाई आपको क्या पद मिलने वाला है, वो कहते हैं मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है।
जी।
तो आप समझ सकते हैं कि अनिल विज जो है पूरी तरह से नाराज़ हैं, क्योंकि सीएम की रेस में वो लगातार बने हुए थे। 2014 में के बाद वो शिक्षा मंत्री दिखाई दी, उसके बाद वो गृह मंत्री नजर आए और ऐसे में अब उनको लग रहा था कि वो सीधा मुख्यमंत्री बनेंगे, क्योंकि मनोहर लाल खट्टर ने जिस तरह से इस्तीफा दिया, पूरे समीकरण बदले हरियाणा के, लेकिन उसके बावजूद अनिल विज को जो है साइड लाइन कर दिया गया। इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं और अभी भी ऐसा लग रहा है कि वो माने नहीं हैं, क्योंकि गुत्थी सुलझी नहीं है कि अनिल विज को क्या महकमा दिया जाएगा और जो भी मंत्रालय उनको दिया जाएगा क्या उससे वो खुश होंगे। तो ऐसे में अगर अनिल विज नाराज़ होते हैं, अनिल विज अगर कह सकते हैं बीजेपी के खिलाफ जाकर कुछ बयानबाजी करते हैं, हालांकि अभी तक वो यही बात कह रहे हैं कि भाई बीजेपी के अंदर कोई पेज फंसा हुआ नहीं है, सारा कुछ ओके है, लेकिन आने वाले दिनों में अगर उनको उनके मन मुताबिक पद नहीं मिला तो आप ये मान सकते हैं कि अनिल विज यहाँ से नाराज़ हो सकते हैं, जिसका खामियाजा बीजेपी को भुगतना पड़ सकता है।
अमन जी, जिस तरीके से बृजेंद्र सिंह हिसार के सांसद कांग्रेस में शामिल हो गए हैं, इसके अलावा यहाँ पर बात की जाए अनिल विज भी नाराज नजर आ रहे हैं, क्या इस फैसले से लोकसभा चुनाव पर कोई असर पड़ सकता है? क्या हरियाणा में बीजेपी को झटका लग सकता है?
देखिए, जाहिर बात है, आपने बहुत महत्वपूर्ण सवाल उठाया, क्योंकि ऐन वक्त पर अगर आपके जो सिटिंग एमपी हैं अगर आपका साथ छोड़कर कांग्रेस पार्टी में जाएंगे या किसी भी और दूसरे दल में जाएंगे तो जाहिर बात है कि एक जो कह सकते हैं कि सीट के ऊपर उसका फ़र्क तो पड़ता है। ऐसे में बीजेपी के ऊपर जवाबदेही ये हो जाएगी क्या वो उनके जो लोग हैं उनके साथ नहीं चलना चाहते, क्योंकि सिर्फ ब्रजेश सिंह की बात नहीं, आपने देखा कि गौतम गंभीर पहले ही मना कर देते हैं, रमेश बिधूड़ी को हटा दिया जाता है, हर्षवर्धन मना कर देते हैं, राहुल कांसवान को टिकट नहीं दिया जाता है, यानी कि कई तरह के दबाव में बीजेपी इस समय नजर आ रही है। और यहाँ पर अगर कांग्रेस पार्टी या उनके जो सहयोगी दल हैं अगर ठीक ढंग से रणनीति बनाकर चलते हैं तो यहाँ पर वो बीजेपी को दबाव में ला सकते हैं।
बिल्कुल, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव से पहले उलझती हुई नजर आ रही है। जिस तरीके से तमाम नेता यहाँ पर जो फैसला ले रहे हैं उससे कहीं ना कहीं आगे आने वाले चुनाव में राहें मुश्किल हो सकती हैं। अक्षय से अगला सवाल लेंगे। अक्षय, जिस तरीके से हरियाणा में आज कैबिनेट विस्तार होना है, क्या मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर यहाँ पर नॉन परफॉर्मिंग सीएम साबित हो रहे थे। आखिरकार बीजेपी को लोकसभा चुनाव के वक्त पर यह फैसला क्यों लेना पड़ा?
देखिए, लगातार सूबे में जिक्र था उस एंटी इनकम्बेंसी का जो बीजेपी की सरकार के खिलाफ थी, और जिस तरीके से nayab singh saini को मुख्यमंत्री जब नियुक्त किया गया, मनोहर लाल खट्टर को मुख्यमंत्री पद से पीछे हटाते हुए बीजेपी आलाकमान ने जब फैसला लिया, उसके बाद इस बात की बेहद चर्चा हुई, बेहद इस बात का जिक्र हुआ कि क्या बीजेपी अपने इस फैसले से उस एंटी इनकम्बेंसी, उस सत्ता विरोधी लहर को दबा पाएगी, शांत कर पाएगी। क्योंकि आप गौर कीजिए, मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए, लगातार इस ही एंटी इनकम्बेंसी का जिक्र था जिसको लेकर माना जा रहा था कि ये बीजेपी पर भारी पड़ सकते हैं। 230 विधानसभा सीटों पर एमपी में मतदान हुआ और लग रहा था कि बहुमत यहां कांग्रेस ले जाएगी, लेकिन बीजेपी ने यहां पर दांव ये चला कि शिवराज सिंह चौहान चार बार मुख्यमंत्री रहे, 15 सालों से लंबा कार्यकाल सीएम के तौर पर अदा किया उन्होंने, उसके बावजूद उन्हें दरकिनार कर दिया गया। यहां मुख्यमंत्री का फेस पीछे यहां कोई नहीं था आगे, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम, उनके काम, उनके चेहरे पर चुनाव लड़ा और बीजेपी ने वाकई में अपनी सरकार बचा ली। और यही चीज अब यहां पर देखने को मिली है। nayab singh saini वाकई में चौंका देने वाला फैसला है। यहां पर सांसद थे, उसके बाद मुख्यमंत्री के पद उन्हें यहां पर दिया गया। अब जिस तरीके से ये बात लगातार उठ रही है कि क्या बीजेपी यहां पर इससे आगे निकल पाएगी, तो देखिए
लेकिन अक्षय, जिस तरीके से जेजेपी को यहाँ पर साइडलाइन किया गया है, गठबंधन से बाहर निकाला गया है, तो क्या यहाँ पर दुष्यंत चौटाला बैकफायर कर सकते हैं?
देखिए जो बैकफायर हुआ यहाँ पर, या बैकफायर वे करेंगे और साइडलाइन का यहाँ पर पूरा खेल है उन दो लोकसभा सीटों का, हिसार और भिवानी, लगातार इन दो लोकसभा सीटों पर चर्चा थी। 10 लोकसभा सीटें जिस तरीके से हरियाणा में आती है, चर्चा इस बात की थी कि जेजेपी ने यहाँ सीधे तौर पर मांग रखी दी, दी थी कि हिसार और भिवानी पर तो हम ही लड़ेंगे, हमारे ही प्रत्याशी होने वाले, और इस बात पर कतई बीजेपी आलाकमान ने अपनी सहमति दर्ज नहीं की और मुख्य रूप से इन दो लोकसभा सीटों पर सहमति ना बन पाना ही आधार बना जेजेपी का यहाँ राज्य स्तर पर विधानसभा में गठबंधन टूट जाने का। लेकिन अब जो गठबंधन टूटा उसमें आप देखिए बड़ा खेल ये भी होगा कि जेजेपी के विधायकों ने फ्लोर टेस्ट के दौरान बीजेपी को समर्थन दे दिया यहाँ पर, वो वाकई में दुष्यंत चौटाला के लिए बड़ी चीज थी। अब यहाँ पर देखिए संभावना तो है, अगर जो तमाम चीजें हुई हैं उसके आधार पर अगर देखा जाए तो संभावना तो पूरी है कि दुष्यंत चौटाला यहाँ पर बैकफायर करेंगे, पलटवार करेंगे और बीजेपी को झटका दे सकते हैं। लेकिन अभी कोई ऐसी स्थिति नजर नहीं आ रही, कोई भी ऐसा बयान भी कुछ बड़ा दुष्यंत चौटाला का सामने नहीं आया जिसमें वो इस बात का जिक्र करते हुए भी नजर आए हों कि हम तो यहाँ पर जो विधायक गए हैं पहले तो उन पर कार्रवाई करेंगे, फिर हम कांग्रेस के साथ गठबंधन करेंगे या फिर अकेले चुनाव लड़ेंगे और बीजेपी का भी खेल बिगाड़ देंगे। तो कुल मिलाकर ऐसे कोई भी बयान, ऐसी कोई भी चीजें सामने अभी ये भी नहीं आई है जेजेपी की तरफ से जो इस बात का इशारा करती हो कि वे बीजेपी के खिलाफ अपना बड़ा कदम आगामी आम चुनावों में या फिर इस साल होने वाले राज्य के विधानसभा चुनावों में उठा सकते हैं।
बिल्कुल, जिस तरीके से दुष्यंत चौटाला को यहां पर साइडलाइन किया गया, उसके बाद लगातार यहां पर जननायक जनता पार्टी अब चुनावी कार्यक्रमों में व्यस्त हो चुकी है और दुष्यंत चौटाला लगातार अपने कार्यकर्ताओं से बैठकें भी कर रहे हैं। नाजमीन से अगला सवाल रहेगा। नाजमीन, जिस तरीके से हरियाणा में सरकार में अभी तख्तापलट हुआ है, दुष्यंत चौटाला ने कहा कि गाय तो गई वो गई, खूंटा भी पाड़ ले गई, यानी कि कहीं ना कहीं दुष्यंत चौटाला का ये कहना है, कहीं साफ संदेश दे रहा है कि भाई लोकसभा चुनाव में यहाँ पर बड़ा झटका बीजेपी को लग सकता है।
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर जैसे कि हरियाणा की बात करें, पूरा समीकरण बिहार की तरह देखने को मिला। बिहार में किस तरीके से यहाँ पर नीतीश कुमार खेल कर जाते हैं, वहीं यहाँ पर मनोहर लाल खट्टर के चेहरे को हटाया जाता है हरियाणा में। मुख्यमंत्री के तौर पर सही नहीं साबित होते हुए नजर आ रहे थे मनोहर लाल खट्टर। अब देखा जाता है nayab singh saini को मुख्यमंत्री बना तो दिया जाता है, लेकिन मुख्यमंत्री बनाने के बाद ही भारतीय जनता पार्टी में अंदरूनी कलह देखने को मिलती है। अनिल विज की बात करें, nayab singh saini से नाराज नजर आते हैं। अब देखिए कि जेजेपी के कुछ विधायक जो भारतीय जनता पार्टी को सहयोग देते हुए नजर आए थे, पांच विधायकों की बात करें, यहाँ पर उनके खिलाफ व्हिप भी जारी कर दिया जाता है कि अगर आप सदन के अंदर यहाँ पर दूसरी पार्टी को वोट देते हुए नजर आएंगे तो आपके खिलाफ कार्यवाही हो सकती है। तो उस दौरान भी देखा गया, फिर भी जेजेपी के कई विधायक समर्थन देते हुए नजर आए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की बात करें वो उन विधायकों पर अभी कोई फैसला लेते हुए नजर नहीं आ रही। उनका मानना है कि इन विधायकों को अगर शामिल कराया गया या इन विधायकों की विधायिका गई तो फिर से चुनाव होते हुए नजर आएंगे, उपचुनाव अभी करवाना नहीं चाहते। तो कहीं ना कहीं हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी का फेच, पेच यहाँ पर उनके ही मंत्री फंसाते हुए नजर आ रहे हैं, वो विधायक फंसाते हुए नजर आ रहे हैं जो जेजेपी के खिलाफ उतरे थे लेकिन भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करते हुए नजर आए थे। तो सीधा असर लोकसभा चुनाव पर पड़ेगा। और सबसे बड़ा चेहरा तो अनिल विज हैं, जो अब कैबिनेट विस्तार से भी दूरी बना रहे हैं, जो ये कहते हैं कि मुझे इस बारे में मालूम नहीं है, जो ये कहते हैं कि मैं पा, पाप का भागीदारी नहीं बनूंगा, जो ये कहते हैं कि मैं तो ना नाराज हुआ था ना मुझे कोई मनाने आया था। तो तमाम तरीके से अनिल विज की नाराजगी दूर होगी तभी कैबिनेट विस्तार में सही तरीके से फैसला लिया जा सकता है, वरना उसके बाद भी बगावत होती हुई नजर आएगी।
बिल्कुल, हरियाणा में आगामी वक्त में बगावत देखने को मिल सकती है और इसका नुकसान सीधा भारतीय जनता पार्टी को हरियाणा में 10 लोकसभा सीटों पर मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। अब देखना यह होगा कि क्या अनिल विज यहां से बागी रुख अपनाएंगे, क्या कांग्रेस पार्टी में शामिल होंगे। जिस तरीके से हिसार से सांसद बृजेंद्र सिंह ने कहा कि मैं पिछले कई दिनों से बीजेपी के संपर्क में था और यहां पर मैंने अब कांग्रेस में शामिल होने का फैसला किया है। अब देखना यह होगा कि हरियाणा की राजनीति किस रंग में यहाँ पर करवट बदलती है और किस तरीके से आगामी जो समीकरण है उनको तय कर पाती है। फिलहाल न्यूज रूम से इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।